Students, I am Naveen, welcome to my YouTube channel basic maths on tips. तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं कि आप अच्छे होंगे। तो इस वीडियो में मैं करने वाला हूं एक्सपोनेंशियल रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि olympiad लेवल और कंपटीशन लेवल पर पूछा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन में हमें दिया है कि 7 की पावर ए जो है वो 77 के इक्वल है और इधर 77 की पावर बी जो है वो 343 के इक्वल है। ए इंटू बी यानी कि ए और बी का जो प्रोडक्ट है वो किसके इक्वल होगा, हमें ये बताना है यहाँ पर। तो सबसे पहले जो इसकी यहाँ ये वाला जो पार्ट है 77 की पावर बी इक्वल टू 343, ये मैं लिख लेता हूँ यहाँ पर सॉल्व करने के लिए। तो 77 की पावर बी जो है वो 343 के इक्वल है। तो देखिए इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूँ, जैसे कि यहाँ पर देखिए 77 जो है वो किसके इक्वल दे रखा है मुझे, 7a के इक्वल दे रखा है। तो मैं यहाँ क्या करूँगा कि यहाँ 77 को रिप्लेस कर दूंगा 7a से। तो मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ कि जो 77 है इसकी जगह पर मैंने लिख दिया 7 की पावर a और बाहर यहाँ पर है b, ठीक है, is equal to 343। जैसे कि एक्सपोनेंट में हमने रूल पढ़ा हुआ है कि अगर x की पावर m हो और बाहर n हो तो हम यहाँ पर बेस को सेम रखते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर इन दोनों को मल्टीप्लाई करा लेते हैं m into N। तो उसी का यूज मैं यहाँ करूँगा। तो यहाँ पर हो जाएगा 7 की पावर a b, वो है 343 के इक्वल। उसके बाद यहाँ क्या करना है कि जो 343 दिया है इसको मैं फैक्टराइज कर लेता हूँ। तो फैक्टराइज करेंगे तो ये सबसे पहले जा रहा है ये 7 से, तो हम 7 से इसको कर लेते हैं। तो 7 4 जा रहा है, फिर 7 9 जा, उसके बाद यहाँ फिर 7 से जाएगा, 7 7 जा 49, फिर यहाँ 7 1 जा 7। इस तरह से मैंने इसको फैक्टराइज कर लिया। तो मैं इसको यहाँ लिख सकता हूँ कि ये जो है वो 7 इंटू 7 इंटू 7 के इक्वल है। यहाँ 7 की पावर ए बी है एज it is. अब देखिए यहाँ पर इसको मैं लिख सकता हूँ कि 7 की पावर 3, इस तरह से लिख सकता हूँ मैं इसको, और यहाँ है 7 की पावर ए बी। अब देखिए यहाँ पर जो बेस है वो दोनों के सेम है, तो इसलिए एक्सपोनेंट भी सेम होंगे, क्योंकि अगर देखिए इस तरह से रूल है कि x की पावर a हो इक्वल टू x की पावर b हो, तो इस केस में a और b एक दूसरे के इक्वल माने जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ये कह सकता हूँ कि जो a b है वो मेरा यहाँ किसके इक्वल हो जाएगा, 3 के इक्वल हो जाएगा। तो आशा करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए क्वेश्चंस लेकर। तब तक आप प्रैक्टिस कीजिए और इम्प्रूव कीजिए अपनी maths. और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर, लाइक और सब्सक्राइब भी कीजिए। Okay, bye.